तो जैसा कि हम बात कर रहे थे राहु की महादशा आपके लिए कैसी रहेगी जब मीन लगन में विभिन्न भावों में राहु स्थित हो। इस वीडियो में बात कर रहे हैं अगर आपका राहु मीन लगन में इलेवेंथ हाउस में स्थित हो तो राहु की महादशा आ जाने पर आपको किस प्रकार के रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं। राहु अगर आपका इलेवेंथ हाउस में है तो यहाँ मकर राशि में राहु स्थित होगा। मकर राशि में ये जो प्लेसमेंट है राहु की वो एकदम अच्छी प्लेसमेंट, बहुत ही शानदार प्लेसमेंट मानी जाएगी। और अगर आपका शनि बहुत मजबूत स्थिति में है चार्ट में तो ऐसा राहु आपको काफ़ी कुछ जीवन में देगा। लेकिन ये कैप्रिकॉर्न का राहु है, कैप्रिकॉर्न का राहु है तो जातक बहुत ज़्यादा धनवान होगा, अपने खुद के एफर्ट से, अपने खुद की मेहनत से वो धन कमाएगा, काफ़ी धन अर्जित करेगा। वो फ्रेंडशिप में बहुत अच्छा होगा, लोगों के साथ कन्वर्सेशन में काफ़ी अच्छा होगा, बिजनेस माइंडेड होगा, साथ ही वो अपने काम पे बेहतर तरीके से फोकस कर पाएगा। उसमें क्वालिटीज़ बहुत ज़्यादा होंगी, उसमें खुद की क्षमताएं बहुत ज़्यादा होंगी और अगर क्षमताएं नहीं भी होंगी तो ऐसे जातक अपने खुद के बल पे अपनी क्षमताओं को डेवलप करने वाले होते हैं। क्योंकि मेनली यहाँ राहु थर्ड हाउस को देख रहा होता है। थर्ड हाउस पर राहु की दृष्टि पड़ने की वजह से यहाँ जातक जो कुछ चाहता है वो अपने खुद के एफर्ट से अचीव करने की कोशिश करता है। और क्योंकि राहु ऑब्सेशन क्रिएट करता है, राहु एकदम आउट ऑफ द बॉक्स चीज़ें देने के लिए माहिर है, तो जातक निश्चित ही धन संपत्ति, नेम फेम, अच्छा रेपुटेशन, अच्छा मान सम्मान ये सब प्राप्त करेगा और अपने एफर्ट से प्राप्त करेगा। अब अगर आपका शनि बहुत मजबूत स्थिति में है तो ऐसा राहु आपको बिजनेस में सक्सेसफुल बना सकता है, आपको नेम फेम बहुत अच्छा दे सकता है, इवन आपको पॉलिटिक्स में बहुत अच्छा नेम फेम दे सकता है। देखा जाए तो ऐसा जातक बहुत मनी माइंडेड होगा, वो अपने लाभ पे, अपने धन पे ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करेगा। अगर शनि अच्छी स्थिति में नहीं है और राहु का संबंध अगर मंगल से हो तो जातक धन का लालची होगा, स्पेकुलेशन में पड़ेगा, जुआ, लॉटरी, सट्टा इन सब में पड़ेगा, इलीगल काम करेगा राहु की दशा में, और काफ़ी बार वो हो सकता है उसके ऊपर कोई लीगल कार्रवाई हुई हो, ऐसा बहुत बार देखा जा सकता है। साथ ही किसी भी प्रकार से अनवांटेडली जातक कुछ गलत कार्य करके अपना वेल्थ खो देगा, अपना धन खो देगा और जातक को काफ़ी बार इश्यूज आएंगे धन से संबंधित, मनी मैटर्स में उसको काफ़ी सावधान रहना पड़ेगा। लेकिन अगर आपका मंगल अच्छी स्थिति में है चार्ट में, अगर राहु से उसका संबंध नहीं है और देखा जाए तो अगर शुक्र का राहु से संबंध हो तो ऐसा राहु आपको काफ़ी कुछ दे सकता है। फिर ये इलेवेंथ हाउस जो है वो आपके बड़े भाई का घर है, आपकी जो मनोकामनाएं हैं, इच्छाएं हैं, उनका घर है। तो ऐसा राहु आपको काफ़ी ज़्यादा ऑब्सेस्ड कर देता है, आपकी धन संबंधी, आपकी पारिवारिक इच्छाएं और एक बहुत बेहतर लग्जरी लाइफ जीने के लिए ऐसा राहु आपको प्रेरित करेगा।
तो राहु की दशा के दौरान ये लगभग पॉसिबल है आपके लिए और बहुत हद तक ही पॉसिबल है कि आप जो कुछ पाना चाहते हैं लाइफ में, जो कुछ करना चाहते हैं वो आप करेंगे, वो आप अचीव करेंगे और बहुत अच्छे तरीके से अचीव करेंगे। राहु की इस स्थिति की वजह से आप लोगों को बहुत जल्दी कनेक्ट कर लेंगे अपने साथ, लोगों का फ़ायदा उठाने में माहिर होंगे। लेकिन अगर गलत तरीके से काम करने के लिए जाते हैं, इलीगल तरीके से काम करने के लिए देखते हैं, तो यहाँ आपको नुकसान भी होगा। साथ ही आपको धन का लालची बिल्कुल नहीं बनना चाहिए, अपनी खुद की मेहनत, अपनी खुद की काबिलियत पर ज़्यादा से ज़्यादा विश्वास रखना चाहिए। इसके अलावा आपको देखना पड़ेगा राहु के साथ क्या कोई ग्रह स्थित है। अगर राहु के साथ कोई भी ग्रह स्थित है, जैसे कि Jupiter या शुक्र या मरकरी, तो हो सकता है उनका जो प्रभाव है वो भी आपको स्ट्रांगली राहु की दशा के दौरान देखने को मिले। और राहु अगर इन ग्रहों के साथ है तो इनकी जो क्वालिटी है, इनके जो गुण हैं, उनको भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ा देता है। तो इसका जो मेजर इफेक्ट है वो आपको राहु में जब उस पर्टिकुलर ग्रह की दशा चलेगी जो राहु के साथ युति करके बैठा है, तब देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे राहु और ये जो दूसरा ग्रह आपका रहेगा वो आपके चार्ट में अब कौन से भाव का स्वामी, ये देखना भी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो राहु की दशा फिर मैटर करता है आपके लिए कौन से एज पीरियड में आ रही है। जैसे हो सकता है बहुत ही शुरुआती एज में बहुत ही जल्दी आपको ऐसी दशा आ रही हो, तो ये आपके ज़्यादा से ज़्यादा जो पारिवारिक संबंध हैं, जो आपके फ्रेंड सर्कल है, उससे आपको फ़ायदा करवाएगी। आपको बिना मेहनत किए लोगों का सपोर्ट और धन देखने को मिलेगा। लेकिन अगर किसी को मिड एज में ऐसी दशा आती है, मिड एज में ऐसी दशा आने पर जातक ज़्यादा से ज़्यादा अपने आप को काबिल बना लेगा, ज़्यादा से ज़्यादा धन संपत्ति अर्जित कर लेगा और जातक के पास इतनी ज़्यादा काबिलियत होगी, इतना ज़्यादा कॉन्फिडेंस उसके अंदर आ जाएगा कि वो सब कुछ कर लेगा जो वो चाहता है एक्चुअल में। इसके अलावा ऐसा जातक वो ज़्यादा से ज़्यादा धन संपत्ति प्राप्त करना चाहेगा, वो उसको तरीका कोई भी यूज़ करे, किसी भी प्रकार से वो ये सब अर्जित करे, लेकिन वो अक्सर ऐसा जातक अपनी अगर मेहनत पे बिलीव करे, अपने हार्डवर्क पे अगर बिलीव करे तो ऐसा कर पाएगा। फिर राहु यहाँ स्थित है तो जातक का मान सम्मान, उसकी सामाजिक प्रतिष्ठा, उसका नेटवर्क ये बहुत बड़ा होगा और जातक कुछ हद तक पॉलिटिक्स में हो सकता है या बहुत बड़े-बड़े वीआईपी लोगों के साथ उसके कनेक्शन हो सकते हैं और जिन भी वीआईपी लोगों के साथ आपके कनेक्शन होंगे उनसे आपको जीवन में काफ़ी फ़ायदा भी होगा, उनसे आपको जब आपको चाहिए सपोर्ट तब सपोर्ट भी मिलेगा। तो ऐसा राहु बहुत बार ऐसे चांसेस बनाता है, मल्टीपल ऐसे सोर्स ऑफ इनकम देता है आपको जहां पर आप ज़्यादा से ज़्यादा धन अर्जित कर सकते हो। तो राहु का ये जो प्लेसमेंट है, कुछ हद तक देखा जाए राहु का ये प्लेसमेंट आपको काफ़ी कुछ देगा।
अपनी महादशा के दौरान आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्षमतावान बनाएगा। आप काफ़ी अच्छे से निर्णय ले पाएंगे, आप कम्युनिकेशन में भी बहुत अच्छे होंगे, आप अपनी खुद की काबिलियत पे, अपने खुद के बल पे सब कुछ अचीव करने वाले हो। तो यहाँ पे अब आपका इम्पोर्टेंस खुद का बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। राहु की दशा के दौरान आपकी काबिलियत, आपका जो भी आप में क्षमता है, आपका एजुकेशन, आपका थॉट प्रोसेस कैसा है, सोचने समझने का, निर्णय लेने का तरीका कैसा है, ये सब बहुत अहमियत रखता है आप लोगों के लिए। तो यहाँ पे राहु का जो बेसिकली प्रभाव है वो आपकी इकोनॉमिक कंडीशन से जुड़ा हुआ रहेगा, वो आपकी नेम फेम, पद प्रतिष्ठा से जुड़ा हुआ रहेगा। अब हम बात करें अगर किसी जातक को मिड एज में ऐसी दशा आती है तो इस बात के ज़्यादा चांसेस हैं कि जातक विदेश से भी धन प्राप्त करेगा और उसके पास इनकम सोर्स बहुत सारे होंगे। लेकिन यहाँ पर राहु है तो कुछ हद तक संतान से असंतुष्टि दे सकता है, संतान के साथ रिलेशन में बहुत ज़्यादा समस्या दे सकता है, बहुत ज़्यादा स्पेकुलेटिव बना सकता है, लालची बना सकता है। तो आप लालच की वजह से अपना धन और संपत्ति खोएंगे। यहाँ राहु अगर स्थित है और महादशा आ जाती है तो अगर किसी जातक को बहुत लेट एज में, ओल्ड एज में ऐसी दशा आती हो तो जातक काफ़ी ज़्यादा फेमस होगा। धन संपत्ति की उतनी चाहत के ना होते हुए भी जातक का मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा ओल्ड एज में ज़्यादा रहेगी और उसके यंग एज में किए गए कार्यों का परिणाम, उसके कार्यों का प्रभाव उसको लेटर एज में भी देखने को मिलेगा। अब हम राहु की यहाँ दृष्टियों की बात भी कर लेते हैं। तो सबसे पहले राहु देखते हैं आपके थर्ड हाउस को। थर्ड हाउस जहाँ दो नंबर साइन यानी शुक्र का घर है, अगर शुक्र राहु के साथ किसी भी प्रकार से संबंधित है या आपका शुक्र राहु के साथ ही बैठा हो तो इस केस में ज़्यादा इस बात के चांसेस हैं कि आप काफ़ी क्रिएटिव होंगे, आप नए नए आइडियाज़ क्रिएट कर सकेंगे और आपका हैंड स्किल अच्छा होगा, आपका मेंटल लेवल काफ़ी अच्छा होगा, आप आत्मविश्वासी होंगे और बहुत ज़्यादा दृढ़ होंगे, अपने निर्णयों को लेके बहुत ज़्यादा दृढ़ होंगे कभी-कभी आप। तो ऐसा जातक प्लानिंग करने में काफ़ी अच्छा होगा और अगर शुक्र मजबूत स्थिति में है तो ऐसा राहु आपको काफ़ी क्रिएटिव बनाने के साथ साथ काफ़ी सारी यात्राएं करवाएगा, काफ़ी कामुकता देगा आपको, आपको जीवन को जस्ट एंजॉय करने की क्षमता देगा, आप हमेशा जीवन का लुत्फ़ ले पाएंगे। ऐसा जो राहु है, ऐसा राहु बार-बार ये चांसेस बनाता है कि आप अपने स्किल्स को दूसरे लोगों के सामने भी प्रदर्शित करें। फिर राहु थर्ड हाउस को देख रहे हैं तो आपके जो सोशल सर्किल है उसमें ज़्यादा से ज़्यादा आपका नेम फेम बढ़ेगा, परिवार का साथ आपको मिलेगा, आपके भाई बहनों के साथ संबंध अच्छे रहेंगे और एक जस्ट एक एंजॉय करने वाली सी स्थिति आपकी लाइफ में रहेगी। फिर आपका राहु का जो एस्पेक्ट है वो फिफ्थ हाउस पे, फिफ्थ हाउस पे होने की वजह से यहाँ संतान को लेके दिक्कत, प्रेम संबंधों को लेके दिक्कत, यहाँ कुछ नया सीखते रहने की प्रवृत्ति जरूर आप में रहेगी। बट ऐसा राहु ज़्यादातर आपको निर्णय लेने के लिए बहुत स्ट्रांगली प्रेरित करेगा। किसी भी काम पर जब आप फोकस करेंगे, आप एक्शन बहुत जल्दी लेंगे।
आप बहुत जल्दी ही अपने आप को फोर्स करेंगे किसी काम को करने के लिए, या जो कुछ आप अचीव करना चाहते हैं, जो कुछ आप प्राप्त करना चाहते हैं अपने जीवन में, उसको अचीव करने के लिए, उसको प्राप्त करने के लिए आप काफ़ी अपना मेंटल स्ट्रेस या अपना मेंटल लेवल बहुत अच्छे से यूज़ करेंगे कुछ हद तक। यहाँ पर राहु है तो अगर आपको बहुत अर्ली एज में ऐसी दशा हो जाती है तो ये आपको एजुकेशन में कुछ प्रॉब्लम्स अवश्य कर सकता है, क्योंकि पंचम भाव पर इनकी दृष्टि पड़ रही है। फिर यहाँ से राहु देखता है सेवंथ हाउस को। अब सेवंथ हाउस को राहु द्वारा देखा जाना ये सबसे इंपॉर्टेंट आपके लिए साबित होगा, क्योंकि ऐसा राहु आपको पार्टनर के थ्रू भी काफ़ी ज़्यादा सक्सेस दे सकता है जीवन में। और एक्चुअल में आप अपनी लाइफ से ज़्यादातर स्थितियों में संतुष्ट रहेंगे अगर आपका पार्टनर का सपोर्ट आपको मिल जाता है। बट यहाँ जीवन साथी के साथ कुछ हद तक मतभेद या जीवन साथी के स्वास्थ्य को लेकर ऐसा राहु अच्छा नहीं है। पार्टनरशिप को लेकर उतना अच्छा राहु रिजल्ट आपको नहीं दे पाएगा। यहाँ आपकी कुछ गलती की वजह से, आपके लालच की वजह से आपको सडन लॉस हो सकता है। तो जब भी आप बिजनेस करने जा रहे हैं, बिजनेस में प्रॉपर तरीके से अगर आप स्ट्रेटेजी बनाते हैं, बहुत अच्छे तरीके से बिजनेस में पॉजिटिविटी के साथ आगे बढ़ते हैं, तो ऐसा राहु आपको बिजनेस में बहुत ज़्यादा सक्सेस दे सकता है। आपके बिजनेस को राहु बहुत जल्दी मल्टीप्लाई कर सकता है, बहुत ज़्यादा फैला सकता है, आपका बहुत बड़ा बिजनेस बना सकता है राहु। तो अपनी महादशा में राहु ऑलमोस्ट आपको सब कुछ वो सब देने की कोशिश करता है जो एक्चुअल में आप चाहते हैं या एक्चुअल में कोई पर्सन अपनी लाइफ में चाहता है। लेकिन आप कितने अनुशासित हैं, आप कितना स्ट्रेस वहन कर सकते हैं, कितना कितना आप अपने आप को झेल सकते हैं, या दूसरों के जो बातें हैं, दूसरों के जो मत हैं आपके बारे में, उनको आप कितना एब्जॉर्ब कर सकते हैं, राहु का जो रिजल्ट है उन सब पर भी डिपेंड करेगा। तो ये कुछ रिजल्ट्स रहेंगे राहु की महादशा के दौरान जब भी राहु आपका इलेवेंथ हाउस में स्थित हो।